जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त केबी और आज के इस वीडियो में हम हमारे देश के जो भी राष्ट्रीय संगठन हैं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जो संगठन हैं या फिर हमारे देश में जो संवैधानिक, सांविधिक या फिर कार्यकारी निकाय हैं, उन सभी के प्रमुखों के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो अगर हम लोग एनटीपीसी परीक्षा की बात करते हैं तो इस टॉपिक से अभी तक 80 से ज़्यादा प्रश्न पूछे जा चुके हैं। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें, जिससे आपको आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस वीडियो की जो PDF file है वह डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, तो वहां से आप इसके PDF को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। तो पहले हम लोग हमारे देश की जो 10 महारत्न कंपनियां हैं उनके बारे में यहाँ पर जानेंगे। अब कंपनियों की अगर हम लोग बात करते हैं तो इनके नाम से भी प्रश्न पूछे जा चुके हैं, यानी कि इनका फुल फॉर्म क्या है इससे भी प्रश्न पूछा जा चुका है। और वर्तमान में इनके सीएमडी यानी कि चेयरमैन या एमडी कौन है इससे भी प्रश्न पूछा जा चुका है। तो इनके बारे में आपको ध्यान रखना है। पहले बात करते हैं कोल इंडिया लिमिटेड की। तो ध्यान रखिएगा, हमारे यहाँ पर जो कोल इंडिया लिमिटेड है इसके वर्तमान में प्रमुख है प्रमोद अग्रवाल। कौन है? प्रमोद अग्रवाल इसके प्रमुख हैं। फिर बात करते हैं oil and natural gas limited की, यानी कि ONGC की। तो ध्यान रखिएगा, शशि शंकर वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं। फिर बात करते हैं भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड की, जिसे हम लोग भेल के नाम से जानते हैं। तो ध्यान रखिएगा, नलिन सिंघल वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं। अगली हमारी महारत्न कंपनी है gas authority of India limited. तो इसे हम लोग गेल इंडिया के नाम से भी जानते हैं और इस समय इसके अध्यक्ष हैं मनोज जैन। कौन है? मनोज जैन इसके अध्यक्ष हैं। फिर बात करते हैं IOCL की, यानी कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की। तो श्रीकांत माधव वैद्य वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं। अगली हमारी कंपनी है स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, जिसे हम लोग सैल के नाम से भी जानते हैं। तो ध्यान रखिएगा, जनवरी 2021 में इसकी पहली महिला अध्यक्ष बनी है सोमा मंडल। स्थान किसका लिया है? तो अनिल चौधरी का इन्होंने स्थान लिया है। तो दोनों के नाम आपको याद रखने हैं। अगले हमारी कंपनी है NTPC limited, यानी कि national thermal power corporation limited, और गुरदीप सिंह इसके हैं प्रमुख। अच्छा चलिए आपके लिए यहाँ पर एक प्रश्न है। देखिए, इस समय जो आप एग्जाम दे रहे हैं वह भी आपके NTPC का एग्जाम है। तो नीचे कमेंट में बताइएगा कि क्या ये जो NTPC है और जो आपके एग्जाम में NTPC नाम है, क्या वह दोनों सेम है या फिर अलग अलग है? और अगर दोनों अलग हैं तो इस NTPC का पूरा नाम क्या है वह आपको नीचे कमेंट में बताना है।
फिर अगली हमारी कंपनी है भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी कि BPCL। इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं के पद्माकर। तो ये हमारी 8 महारत्न कंपनियां हो गई। दो कंपनियों का नाम आपको यहां पर और ध्यान रखना है। एक है हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी कि HPCL, Mukesh Kumar Surana इसके अध्यक्ष हैं, और एक है पावर ग्रिड कॉरपोरेशन जिसके अध्यक्ष हैं के श्रीकांत। अब इन दोनों कंपनियों को मैंने येलो कलर में लिखा है क्योंकि 2019 में इनको महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया था, तो इसीलिए इन दोनों के बारे में आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना है। तो ये हमने महारत्न कंपनियों की बात कर ली। अब आइए जो भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है उनके प्रमुखों के बारे में हम लोग जानते हैं। तो पहले बात करेंगे विश्व व्यापार संगठन की। तो विश्व व्यापार संगठन यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन पूरे NTPC का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक रहा है और लगभग 15 से 20 प्रश्न अकेले आपके विश्व व्यापार संगठन से ही पूछे जा चुके हैं। तो 1 नवंबर 1995 को इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय आपको मिल जाएगा जिनेवा में। स्थान इसने लिया था गैट का। किसका? गैट का इसने स्थान लिया था। गैट जिसका पूरा नाम है general agreement on trade and tariff. तो इसके पिछले साल तक अध्यक्ष थे, उनका नाम था रॉबर्ट एजेबेडो। क्या नाम था? रॉबर्ट अजेबेडो। लेकिन इन्होंने ट्रंप चाचा के कारण इस्तीफा दे दिया था। तो अब जाकर के नए महानिदेशक की नियुक्ति हुई है। तो क्या नाम इनका है? इनका नाम है नोगोजी ओकोंजो इवेला। क्या नाम है? नोगोजी ओकोंजो इवेला इनका नाम है। तो विश्व व्यापार संगठन के बारे में आपको ध्यान रखना है। कुल मिलाकर के 164 देश भी आपको इसमें मिल जाएंगे और इसका 164वें नंबर का जो सदस्य है उसका नाम है अफगानिस्तान। तो ये पॉइंट भी आप याद रखेंगे। फिर बात करते हैं संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग की। तो अगर हम लोग बात करते हैं United Nation human right commission की, तो इसकी अभी नई अध्यक्ष बनी है नजहत शमीम। कौन है? नजहत शमीम। तो इनका चेहरा देख करके बिल्कुल धोखा मत खाइएगा, ये हमारे इंडिया या पाकिस्तान की नहीं है, ये है फिजी देश की। कहाँ की है? फिजी देश की ये जज थी और अब ये UNHRC की नई अध्यक्ष बनी है। अगला संगठन है संयुक्त राष्ट्र। तो संयुक्त राष्ट्र से अकेले वैसे 30 से 35 प्रश्न NTPC में पूछे जा चुके हैं। तो आपको यहाँ पर इनके महासचिव का नाम ध्यान रखना है जो कि वर्तमान में है एंटोनियो गुटेरस। क्या नाम है? एंटोनियो गुटेरस इस समय यूएन के महासचिव हैं। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। फिर बात करते हैं संयुक्त राष्ट्र महासभा की यानी कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की। इसकी अगर हम लोग बात करते हैं तो इस समय वोल्कन वोज़किर इसके हैं अध्यक्ष। तो इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है। टर्की के ये डिप्लोमेट हैं और पिछले साल इन्होंने तिज्जानी मोहम्मद बंदे का स्थान लिया था। फिर बात करते हैं विश्व स्वास्थ्य संगठन की यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की। तो ध्यान रखिएगा इसमें कुल 194 देश हैं। ये भी अभी NTPC में पूछा गया प्रश्न है। वर्तमान में टेड्रस अधनाम इसके महानिदेशक हैं। कौन है? टेड्रस अधनाम। फिर बात करते हैं IMF की, यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की, जिसे हम लोग अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के नाम से भी जानते हैं। वाशिंगटन DC में आपको इसका मुख्यालय मिल जाएगा और इसकी वर्तमान में प्रबंध निदेशक हैं क्रिस्टलीना जॉर्जीवा। क्या नाम है? क्रिस्टलीना जॉर्जीवा, और ये है बल्गारिया देश की। अगला संगठन है विश्व बैंक। तो विश्व बैंक की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका मुख्यालय भी आपको वाशिंगटन DC में मिल जाएगा। डेविड मैल्पस इसके हैं प्रमुख। कौन है? डेविड मैल्पस इसके हैं अध्यक्ष। और ध्यान रखिएगा इसकी MD है अंशुला कांत। क्या नाम है? हमारे भारत के हैं अंशुला कांत, वह इस समय विश्व बैंक की MD हैं और ये NTPC में पूछा गया प्रश्न है। ध्यान रखिएगा अंशुला कांत के बारे में कि पहले ये SBI की प्रमुख थी। किसकी? SBI की MD रही है ये अंशुला कांत। फिर बात करते हैं ICC की, यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको मिल जाएगा दुबई में। कहाँ पर? दुबई में आपको इसका मुख्यालय मिलेगा। और ग्रेग बार्कले, कौन? न्यूजीलैंड के जो ग्रेग बार्कले हैं वह इसके अभी पिछले साल ही अध्यक्ष बने हैं, तो इनका नाम भी आपको याद रखना है। फिर बात करते हैं यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम की। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको केन्या की राजधानी नैरोबी में मिलेगा और डेनमार्क की है इंगर एंडरसन। कहाँ की है? डेनमार्क की एक है इंगर एंडरसन, वह वर्तमान में एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम की। फिर बात करते हैं UNDP के प्रशासक की, यानी कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, जिसे हम लोग संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के नाम से जानते हैं। वर्तमान में इसके एडमिनिस्ट्रेटर हैं ब्राजील के अकीम स्टीनर। क्या नाम है? अकीम स्टीनर, और ये हैं ब्राजील के, तो इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है। अगला हमारा संगठन, अगली हमारी है कंपनी। तो इस कंपनी का नाम है मास्टर कार्ड। तो ध्यान रखिएगा मास्टर कार्ड जो कि अमेरिका की एक मल्टी सर्विसेज प्रोवाइडेड कंपनी है, इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के कार्यकारी अध्यक्ष कौन बने हैं? तो भारतीय मूल के हैं अजय बंगा। इनका नाम आपको ध्यान रखना है। अगर आपसे मास्टर कार्ड के CEO के बारे में पूछा जाता है तो ध्यान रखिएगा रेयान नहीं नाम है, माइकल माइबैस। क्या नाम है? माइकल माइबैस मास्टर कार्ड के वर्तमान में है CEO। फिर बात करते हैं नोकिया कंपनी की। तो ध्यान रखिएगा नोकिया कंपनी के नए अध्यक्ष और CEO के पद पे हैं पीका लैंडमार्क, और ये भी NTPC में पूछा गया प्रश्न है। फिर बात करते हैं विश्व बौद्धिक संपदा संगठन की, यानी कि बीपो की। तो इसके वर्तमान में महानिदेशक हैं डारेन तांग। पिछले साल ही ये इसके महानिदेशक बने थे। फ्रांसिस गरी का इन्होंने स्थान लिया था। और डारेन तांग की अगर हम बात करते हैं तो ये हैं सिंगापुर के। फिर बात करते हैं संयुक्त राष्ट्र में भारत के अस्थायी प्रतिनिधि कौन है? तो पिछले साल ही संयुक्त राष्ट्र में हमारे नए परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव बने थे। इनका नाम यहाँ पर है TS Tirumurti साहब। क्या नाम है? TS Tirumurti साहब इनका पूरा नाम है। स्थान किसका लिया था? तो सैयद अकबरुद्दीन जी का इन्होंने स्थान लिया था।
फिर बात करते हैं विश्व बैंक समूह की, यानी कि वर्ल्ड बैंक ग्रुप की। तो इसकी मुख्य अर्थशास्त्री के बारे में आपको नाम ध्यान रखना है। तो विश्व बैंक की अगर हम लोग चीफ इकोनॉमिस्ट की बात करते हैं तो कार्मेन रीनहार्ट इनका पूरा नाम है। क्या नाम है? कार्मेन रीनहार्ट इनका पूरा नाम है। और यहाँ पर विश्व बैंक समूह के मुख्य अर्थशास्त्री की बात हुई है तो IMF के मुख्य अर्थशास्त्री का भी नाम आपको ध्यान रखना है। इसकी मुख्य अर्थशास्त्री हैं गीता गोपीनाथ। तो दोनों से आपके NTPC परीक्षा में प्रश्न पूछा जा चुका है। फिर बात करते हैं न्यू डेवलपमेंट बैंक की। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक की बात करते हैं तो इसके अध्यक्ष मार्कस ट्राइजो। पिछले साल हमारे देश के जो केबी कामत थे उनके स्थान पर अध्यक्ष बने थे मार्कस ट्राइजो। और ये कहाँ के हैं? तो ये हैं ब्राजील देश के। इनका नाम आपको याद रखना है। और न्यू डेवलपमेंट बैंक की बात हुई है तो अभी NTPC में पूछा गया था कि जो एशियाई विकास बैंक है उसके अध्यक्ष कौन है? तो इसके अध्यक्ष हैं मसात सुगु असाकावा। क्या नाम है? मसात सुगु असाकावा। और ये आपके जापान देश के हैं। और नीचे आपको कमेंट में ये बताना है कि जो न्यू डेवलपमेंट बैंक है इसको हम लोग अन्य किस नाम से जानते हैं और इसका जो मुख्यालय है वह आपको कहां पर देखने को मिलेगा। फिर बात करते हैं IBM की, यानी कि इंटरनेशनल बिजनेस मशीन की। तो ध्यान रखिएगा इसके मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं अरविंद कृष्णा, भारतीय मूल के हैं अरविंद कृष्णा, और ये IBM के इस समय CEO हैं। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली वाला मैंने आपको बता ही दिया कि इसके इस समय अध्यक्ष हैं वोल्कन बोजकीर। फिर बात करते हैं हमारे देश के 47वें नंबर के चीफ जस्टिस की। तो आपको याद रखना है कि जो इस समय शरद अरविंद बोबड़े साहब हैं ये हमारे देश के 47वें नंबर के मुख्य न्यायाधीश हैं। तो ये NTPC में दो बार पूछा जा चुका है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि हमारे भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे, तो ध्यान रखेंगे आप लोग हीरा लाल जी कानिया साहब हमारे सुप्रीम कोर्ट के पहले मुख्य न्यायाधीश थे। तो इनका नाम भी आपको याद रखना है। फिर बात करते हैं नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा की। तो इसके अध्यक्ष कौन है? तो परेश रावल पिछले साल इसके अध्यक्ष बने थे। कौन बने थे? Paresh Rawal national school of drama के अध्यक्ष बने थे। फिर बात करते हैं प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया की। तो ये भी NTPC में पूछा जा चुका है। ध्यान रखिएगा Aveek Sarkar press trust of India के वर्तमान में अध्यक्ष हैं और ये भी पिछले साल ही बने थे। फिर बात करते हैं असोचैम की। असोचैम यानी कि associated chambers of commerce and industry in India, Vineet Agarwal इसके प्रमुख हैं। फिर बात करते हैं फिक्की की। तो इसके प्रमुख हैं उदय शंकर और ये दोनों पिछले साल दिसंबर माह में ही इनके प्रमुख बने थे। आगे बात करते हैं ट्राई की, यानी कि telecom regulatory authority of India. तो इसकी अगर हम लोग बात करते हैं तो इसके अभी नए प्रमुख बने हैं PD Vaghela. कौन बने हैं? PD Vaghela इसके नए प्रमुख बने हैं। और आपको ध्यान रखना है कि ट्राई के इससे पहले प्रमुख थे RS Sharma साहब। कौन थे? RS Sharma साहब। और अभी NTPC में ये पूछ लिया गया था कि जनवरी में जो केंद्र सरकार ने कोविड-19 वैक्सीन के प्रकाश प्रशासन के लिए एक समिति बनाई थी, उसके अध्यक्ष कौन थे? तो यही जो हमारे RS Sharma साहब हैं, बिल्कुल खाली बैठे थे, तो इनको यहाँ पर इस समिति का अध्यक्ष बना दिया गया था। फिर बात करते हैं यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की। तो ये हमारे यहाँ की एक संवैधानिक संस्था है और इसके प्रमुख यहाँ पर हैं प्रदीप कुमार जोशी। कौन है? प्रदीप कुमार जोशी इसके प्रमुख हैं। और पिछले साल इन्होंने स्थान किसका लिया था? तो अरविंद सक्सेना साहब का इन्होंने पिछले साल स्थान लिया था। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। फिर बात करते हैं लोकसभा के अध्यक्ष की। तो ये तो आप सभी को पता होगा, ओम बिरला जो कि राजस्थान के कोटा से सांसद हैं, ये इस समय हमारे लोकसभा के अध्यक्ष हैं। राज्यसभा के उपसभापति की बात करते हैं तो इस पद पर हैं हरिवंश नारायण सिंह। कौन है? हरिवंश नारायण सिंह। राज्यसभा के सभापति कौन है? तो ये हमारे उपराष्ट्रपति ही होते हैं, यानी कि MV Naidu जी हमारे राज्यसभा के उपसभापति हैं, सॉरी सभापति हैं। कौन है? MV Naidu जी हमारे राज्यसभा के सभापति हैं। फिर बात करते हैं नियंत्रक व महालेखा परीक्षक की, यानी कि बात हो रही है कैग की। तो जब भी कैग का नाम आए तो आपको पहले यही ध्यान रखना है कि ये हमारे देश का एक संवैधानिक पद है। हमारे संविधान का जो अनुच्छेद 148 है उसमें controller and auditor general of India के बारे में बताया गया है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और 14वें नंबर के कैग पिछले साल ही हमारे यहाँ पर बने थे गिरीश चंद्र मुर्मू। तो जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के पहले उपराज्यपाल थे गिरीश चंद्र मुर्मू, जो कि वर्तमान में हमारे यहाँ के 14वें नंबर के कैग हैं। फिर बात करते हैं 24वीं महालेखा नियंत्रक की। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट की। तो इस पद पर है सोमा राय बर्मन। कौन है? सोमा राय बर्मन हमारे यहाँ की इस समय कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट है। आगे बात करते हैं अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया की। तो जब भी अटॉर्नी जनरल का नाम आए तो आपको इनके बारे में ध्यान रखना है कि केंद्र सरकार की ये वकील होते हैं। इनके बारे में संविधान के अनुच्छेद 76 में बताया गया है। और वर्तमान में हमारे यहाँ पर अटॉर्नी जनरल हैं, इनका नाम है के के वेणुगोपाल। क्या नाम है? के के वेणुगोपाल इस समय हमारे महान्यायवादी हैं। फिर बात करते हैं सॉलिसिटर जनरल की, यानी कि सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया की। तो ये जो हमारे महान्यायवादी होते हैं ना, इन्हीं की सहायता के लिए होते हैं सॉलिसिटर जनरल। और इस पद पर है तुषार मेहता। कौन है? तुषार मेहता इस समय है सॉलिसिटर जनरल। फिर बात करते हैं मुख्य चुनाव आयुक्त की, यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की। तो अगर हम लोग चुनाव आयोग के बारे में बात करें तो ये हमारे यहाँ की एक संवैधानिक संस्था है। और कल ही जो अभी NTPC का एग्जाम हुआ था उसमें ये प्रश्न पूछा गया था कि हमारे यहाँ पर जो मुख्य चुनाव आयुक्त होते हैं इनकी नियुक्ति करता कौन है। तो ध्यान रखिएगा, हमारे यहाँ पर जो राष्ट्रपति महोदय होते हैं उनके द्वारा यहाँ पर मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति की जाती है। और अगर हम लोग चुनाव आयोग की बात करते हैं तो इसके बारे में जो प्रावधान है वह अनुच्छेद 324 में दिया गया है, ये भी आपको ध्यान रखना है। सुनील अरोरा साहब इस समय हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं।
चुनाव आयोग के बारे में आपको यह ध्यान रखना है कि 25 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना हुई थी और हमारे पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो सुकुमार सेन। क्या नाम है? सुकुमार सेन साहब, ये हमारे पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। फिर बात करते हैं मुख्य सूचना आयुक्त की, यानी कि चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर की। तो इस पद पर कौन है? तो पिछले साल ही हमारे मुख्य सूचना आयुक्त नए बने थे, इनका नाम है एस वर्धन कुमार सिन्हा। क्या नाम है? एस वर्धन कुमार सिन्हा। तो ध्यान रखिएगा, हमारे मुख्य सूचना आयुक्त हैं एस वर्धन कुमार सिन्हा। आगे बात करेंगे इसरो की, यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की। तो विक्रम साराभाई इसके हमारे पहले अध्यक्ष थे। वर्तमान में अगर हम लोग इसके अध्यक्ष की बात करते हैं तो के सिवन साहब इसके किस नंबर के? 10वें नंबर के अध्यक्ष हैं, तो इनका नाम भी आपको याद रखना है। फिर बात करते हैं DRDO की, यानी कि defence research and development organisation की। तो इसकी स्थापना 1958 में हुई थी। मुख्यालय आपको दिल्ली में मिलेगा और जी सतीश रेड्डी साहब इस समय DRDO के अध्यक्ष हैं, तो इनका नाम भी आपको याद रखना है। ये सारे नाम आपके NTPC में पूछे जा चुके हैं। फिर बात करते हैं भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की। तो ये जो पद है अभी 2 साल पहले ही बनाया गया था और वर्तमान में हमारे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं बिपिन रावत साहब। कौन? बिपिन रावत साहब इस समय हमारे पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं। फिर बात करते हैं BCCI की, यानी कि board of control for cricket in India की। तो इसका मुख्यालय जो है वह आपको मुंबई में मिल जाएगा और सौरभ गांगुली इसके 39वें नंबर के अध्यक्ष पिछले साल ही बने थे। आगे बात करते हैं BSF की, यानी कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की। तो ये जो हमारी फोर्स है वह आपको पाकिस्तान और बांग्लादेश की सीमा के ऊपर देखने को मिलेगी और इसके वर्तमान में हमारे महानिदेशक हैं, इनका नाम है राकेश अस्थाना जी। क्या नाम है? राकेश अस्थाना जी इनका नाम है, तो इनके बारे में भी आपको याद रखना है। फिर बात करते हैं ITBP की, यानी कि इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस की। तो ITBP की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसके वर्तमान में प्रमुख हैं SS Deswal साहब। कौन? सुरजीत सिंह देसवाल साहब इस समय ITBP के प्रमुख हैं। और ITBP की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये चीन की सीमा पर हमारी रक्षा करती है। आगे बात करते हैं CRPF की, यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की। तो ध्यान रखिएगा AP Maheshwari साहब CRPF के वर्तमान में महानिदेशक हैं। कौन है? AP Maheshwari जी। फिर बात करते हैं असम राइफल की, जो कि आपको म्यांमार की सीमा पर मिलेगी। हमारे यहाँ का सबसे पुराना पैरामिलिट्री फोर्स भी है असम राइफल, और इसके वर्तमान में प्रमुख हैं सुखदीप सांगवान। क्या नाम है? सुखदीप सांगवान। तो जितनी भी हमारी पैरामिलिट्री फोर्स हैं उनमें से असम राइफल एकमात्र ऐसा है जिसका मुख्यालय आपको दिल्ली के बाहर मिलेगा और इसका जो मुख्यालय है वह आपको मिलेगा शिलोंग में।
अगला हमारा है मुख्य सतर्कता आयुक्त का पद, यानी कि चीफ विजिलेंस कमिश्नर का पद, और इस पद पर है संजय कोठारी साहब। कौन है? संजय कोठारी साहब इस समय हमारे मुख्य सतर्कता आयुक्त हैं। फिर बात करते हैं CISF की, यानी कि सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स की। और ये जो हमारी फोर्स होती है, जैसे मेट्रो हो गया, हमारे देश के हाई कोर्ट हो गए या फिर अन्य गवर्नमेंट बिल्डिंग हो गई, उन सभी की रक्षा CISF के द्वारा की जाती है। और जनवरी माह में ही इसके नए हमारे प्रमुख बने हैं सुबोध जायसवाल साहब। कौन है? सुबोध जायसवाल साहब इसके प्रमुख बने हैं। फिर यहाँ पर बात करते हैं राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड की, यानी कि नेशनल सिक्योरिटी गार्ड की। तो इसके वैसे हमारे प्रमुख थे अनूप कुमार सिंह जी, यानी कि अनूप कुमार सिंह जी इसके महानिदेशक थे। सुरजीत सिंह देसवाल को इस समय इसका अतिरिक्त प्रभार मिला हुआ है, क्योंकि अनूप कुमार सिंह जी सेवानिवृत्त हो चुके हैं। फिर बात करते हैं भारतीय विमानन प्राधिकरण की, यानी कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की। तो ध्यान रखेंगे आप इसके बारे में, अरविंद सिंह इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं। कौन है? Arvind Singh airport authority of India के अध्यक्ष हैं। आगे बात करते हैं भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण। तो 1988 में इसकी स्थापना की गई थी। इसका मुख्य रूप से काम होता है हमारे यहाँ पर जो हाईवे होते हैं उनका रखरखाव करना, उनका निर्माण करना। और सुखवीर सिंह संधू वर्तमान में इसके हैं प्रमुख, तो इनका नाम भी आप याद रखेंगे। फिर बात करते हैं राकी, यानी कि रिसर्च एंड एनालिसिस विंग की। तो इसके इस समय प्रमुख है सामंत गोयल साहब। कौन है? सामंत गोयल साहब हमारे रा के प्रमुख हैं। फिर बात करते हैं इंडियन कोस्ट गार्ड की। तो इंडियन कोस्ट गार्ड की बात करें तो इसके हमारे महानिदेशक हैं, इनका नाम है के नटराजन साहब। क्या नाम है? के नटराजन साहब इंडियन कोस्ट गार्ड के प्रमुख हैं। आगे नैसकॉम की बात करते हैं, यानी कि national association of software and services company की बात करते हैं। तो नैसकॉम का फुल फॉर्म भी आपके NTPC में पूछा जा चुका है। और इसके अगर हम लोग अध्यक्ष की बात करें तो UB Praveen Rao पिछले साल इसके अध्यक्ष बने थे। आगे बात करते हैं IB की, यानी कि इंटेलिजेंस ब्यूरो की। तो इसके हमारे वर्तमान में प्रमुख हैं अरविंद कुमार। कौन है? अरविंद कुमार इसके प्रमुख हैं। और अभी आपके IB ACO का पेपर भी हुआ था। फिर बात करते हैं RBI की। तो RBI के पहले नंबर के गवर्नर कौन थे? तो आसबोर्न स्मिथ पहले नंबर के गवर्नर थे। पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? तो पहले भारतीय गवर्नर थे CD Deshmukh साहब। 1949 में RBI को नेशनलाइज किया गया था। मुख्यालय आपको मिल जाएगा मुंबई में। और वर्तमान में 25वें नंबर के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास जी। तो इन सभी चीज़ों के बारे में आपको ध्यान रखना है, क्योंकि सभी से आपके NTPC में प्रश्न पूछा जा चुका है। SBI के प्रमुख की बात करें, यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के पहले प्रमुख कौन है? तो इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं, इनका नाम है दिनेश कुमार खारा। क्या नाम है? दिनेश कुमार खारा। और ध्यान रखेंगे 1 जुलाई 1955 को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी, या फिर आप कह सकते हैं 1 जनवरी 1955 को यह नेशनलाइज हुआ था। आगे बात करते हैं वायुसेना प्रमुख की, तो इसके पद पर है राकेश सिंह भदौरिया। कौन है? राकेश सिंह भदौरिया हमारे वायुसेना के प्रमुख हैं। बार्क की बात करें यानी कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसके वर्तमान में निदेशक हैं डॉक्टर अजीत मोहंती। कौन है? डॉक्टर अजीत कुमार मोहंती इस समय हमारे बार्क के निदेशक हैं। आगे बात करते हैं रेलवे बोर्ड की, तो ध्यान रखिएगा रेलवे बोर्ड के हमारे पहले CEO थे, उनका नाम है विनोद कुमार गोयल। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि वर्तमान में कौन है इसके CEO, तो इस समय है सुनीत शर्मा और जनवरी में इनकी नियुक्ति हुई थी। तो विनोद कुमार गोयल से भी प्रश्न पूछा जा चुका है, सुनीत शर्मा से भी प्रश्न पूछा जा चुका है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। फिर बात करते हैं प्रसार भारती के CEO की, तो प्रसार भारती की अगर हम लोग CEO की यहाँ पर बात करें तो इस पद पर है शशि वेम्पति साहब। कौन है? शशि वेम्पति साहब इस समय इसके CEO हैं। आगे हम लोग बात करते हैं सशस्त्र सुरक्षा बल की यानी कि SSB की, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है कि कुमार राजेश चंद्र इस समय SSB के प्रमुख हैं। और जरा नीचे कमेंट में बता दीजिएगा कि SSB जो हमारी फोर्स है वह किस बॉर्डर के ऊपर आपको मिलेगी, ये आपको नीचे कमेंट में बताना है। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की, यानी कि जो हमारे यहाँ पर नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है, तो इससे भी 2 से 3 बार NTPC में प्रश्न पूछा जा चुका है। तो इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं जस्टिस HL Dattu साहब। कौन है? जस्टिस HL Dattu साहब। अच्छा, इसके जो पहले अध्यक्ष थे उनसे भी प्रश्न पूछा जा चुका है। तो पहले कौन थे? तो पहले हमारे थे रंगनाथ मिश्रा। क्या नाम है? रंगों के नाथ थे मिश्रा जी, और ये इसके पहले अध्यक्ष थे। फिर बात करते हैं 15th finance commission की। तो फाइनेंस कमीशन का जब भी नाम आए आपको पहले यही ध्यान रखना है कि यह हमारी एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, इसका जो स्ट्रक्चर है वह हमारे संविधान में दिया गया है और हमारे संविधान का जो अनुच्छेद 280 है वह वित्त आयोग के बारे में बात करता है। तो 15th finance commission की बात करते हैं तो इसके हमारे अध्यक्ष हैं, इनका नाम है NK Singh. क्या नाम है? NK Singh हमारे 15th finance commission के अध्यक्ष हैं। फिर बात करते हैं 7th पे कमीशन की, तो इसके प्रमुख हैं अशोक माथुर। कौन है? अशोक कुमार माथुर हमारे 7th पे कमीशन के इस समय अध्यक्ष हैं। आगे बात करते हैं चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर की, यानी कि मुख्य आर्थिक सलाहकार की, तो इस पद पर है कृष्णामूर्ति सुब्रमण्यम। क्या नाम है? कृष्णामूर्ति सुब्रमण्यम इसके प्रमुख हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की बात करते हैं यानी कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की बात करते हैं, तो इस पद पर है अजीत डोभाल साहब। कौन है? अजीत डोभाल साहब इस समय हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं। बेसिकली 2014 से ही ये हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं।
फिर बात करते हैं महिला आयोग की, यानी कि जो हमारे यहाँ पर महिलाओं के लिए कमीशन है, तो इसकी वर्तमान में अध्यक्ष हैं रेखा शर्मा। क्या नाम है? रेखा शर्मा इस समय इसकी अध्यक्ष हैं। फिर बात करते हैं NIA की, यानी कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की। तो इसकी अगर हम लोग बात करते हैं तो इसके हमारे प्रमुख हैं YC Modi. कौन? योगेश चंद्र मोदी इसके प्रमुख हैं। आगे बात करते हैं सेबी की। तो सेबी से भी प्रश्न आपके NTPC में 2 से 3 बार पूछा जा चुका है। सेबी का पूरा नाम है securities and exchange board of India. इसका मुख्यालय आपको मिलेगा मुंबई में। 30 जनवरी 1992 को ये एक कार्यकारी निकाय बना था। और आपको ध्यान रखना है कि इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं अजय त्यागी। कौन है? अजय त्यागी साहब इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं। फिर बात करते हैं सिडबी की। तो सिडबी का जो मुख्यालय है वह आपको मिल जाएगा लखनऊ में। अप्रैल 1990 में इसकी स्थापना हुई थी। और ध्यान रखिएगा इसके वर्तमान में MD हैं, इनका नाम है मोहम्मद मुस्तफ़ा। क्या नाम है? मोहम्मद मुस्तफ़ा। लेकिन हमारे यहाँ पर जो बैंकिंग बोर्ड ब्यूरो है उसके द्वारा रिकमेंड किया गया है एस रमन के नाम को। किसके? एस रमन के नाम को यहाँ पर रिकमेंड किया गया है। आगे बात करते हैं नौसेना की। तो नौसेना के हमारे प्रमुख हैं करमबीर सिंह। उसी प्रकार से अगर हम लोग थल सेना प्रमुख की बात करते हैं तो मनोज मुकुंद नरवणे जी इस समय हमारे थल सेना के प्रमुख हैं। आगे बात करते हैं CBI की, यानी कि सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है कि इसके पद पर इस समय है ऋषि कुमार शुक्ला साहब। कौन है? ऋषि कुमार शुक्ला साहब इसके प्रमुख हैं। फिर बात करते हैं Indian railway protection force service की। तो ध्यान रखेंगे इसके वर्तमान में हमारे महानिदेशक हैं अरुण कुमार जी। कौन है? अरुण कुमार हमारे Indian railway protection force service के समय महानिदेशक हैं। फिर बात करते हैं पहले लोकपाल की। तो ध्यान रखिएगा पिनाकी चंद्र घोष यानी कि जो हमारे PC Ghosh हैं ये हमारे पहले लोकपाल हैं। CBDT की बात करें यानी कि central board of direct taxes की, तो PC Modi यानी कि प्रमोद कुमार मोदी इस समय हमारे CBDT के अध्यक्ष हैं। उसी प्रकार से एक हमारा होता है CBIC यानी कि central board of indirect taxes and custom. इसके हमारे अध्यक्ष कौन है? तो M Ajit Kumar साहब CBIC के वर्तमान में अध्यक्ष हैं। आगे बात करते हैं NGT की, यानी कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की। तो इसकी स्थापना भी पूछी जा चुकी है। तो ध्यान रखिएगा NGT act के द्वारा 2010 में इसकी स्थापना हुई थी और पर्यावरण से जुड़े हुए जो मुद्दे हैं उनको निपटाने के लिए इसका निर्माण किया गया था। वर्तमान में इसके प्रमुख कौन हैं? तो आदर्श कुमार गोयल वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं। CPCB की बात करें यानी कि सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की बात करते हैं तो इसके हमारे अध्यक्ष हैं शिवदास मीणा। क्या नाम है? शिवदास मीणा। और इन दोनों से भी आपके NTPC में प्रश्न ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं।
आगे बात करते हैं नाबार्ड की, यानी कि National Agriculture and Rural Development Bank की। 1982 में इसकी स्थापना होती है। मुख्यालय आपको इसका भी मिल जाएगा मुंबई में। और इसकी अगर हम लोग बात करें तो GR Chintala साहब, कौन? GR Chintala साहब इसके अध्यक्ष हैं। इसी प्रकार से आपको LIC के बारे में भी ध्यान रखना है। LIC की बात करते हैं तो 1 नवंबर 1956 को इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय आपको मुंबई में मिलेगा और इसके अध्यक्ष MR Kumar. कौन है? MR Kumar इसके अध्यक्ष हैं। अच्छा, जनवरी माह में ही LIC के हमारे नए MD बने थे, तो चलिए उनका नाम आप नीचे कमेंट में बताइएगा अगर आप लोग यहाँ तक वीडियो में जिंदा रहे हैं। फिर बात करते हैं FTII के अध्यक्ष, यानी कि जो Film and Television Institute of India है, जिसका मुख्यालय आपको पुणे में मिलेगा, इसके अध्यक्ष कौन है? तो शेखर कपूर साहब इसके पिछले साल ही अध्यक्ष बने थे। फिर बात करते हैं RBI के चौथे नंबर के उप गवर्नर की, तो इस पद पर वर्तमान में है चौथे नंबर के जो गवर्नर हैं वो पिछले साल ही बने थे M Rajeshwar Rao. कौन बने थे? M Rajeshwar Rao ji. आगे बात करते हैं इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के नए MD और CEO के बारे में, तो ध्यान रखेंगे जे वेंकट रमू। क्या नाम है? जे वेंकट रमू। ये हमारे इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के इस समय MD और CEO हैं। यूनेस्को में भारत के अस्थायी प्रतिनिधि की बात करते हैं तो विशाल बी शर्मा इसके अस्थायी प्रतिनिधि बने थे। वैसे यूनेस्को के बारे में आपको ध्यान रखना है कि 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय आपको मिल जाएगा पेरिस, जो कि फ्रांस की राजधानी है, और आद्रे एजोले इसकी हैं प्रमुख। तो यहाँ से प्रश्न NTPC में पूछे जा चुके हैं। आगे बात करते हैं ऊर्जा दक्षता सेवा लिमिटेड की, तो इसके प्रबंध निदेशक कौन है? तो रजत सूद इसके प्रबंध निदेशक है। अच्छा हाँ, यूनेस्को की बात हुई है तो आपको भैया ये ध्यान रखना है कि अभी हमारे यहाँ पर 38 यूनेस्को की साइट है। पिछले साल यूनेस्को के द्वारा जो हमारे मध्य प्रदेश के ओरछा और ग्वालियर को शामिल किया गया था, वह हेरिटेज सिटी के श्रेणी में शामिल हुए थे, वह विरासत स्थलों की श्रेणी में शामिल नहीं हुए थे। तो बिल्कुल आपको ये ध्यान रखना है, क्योंकि बहुत जगह पर आपको यही बताया गया है कि इनकी संख्या हो चुकी है 40, लेकिन अगर वर्तमान में आप यूनेस्को की साइट पर विजिट करते हैं तो वहां पर आपको इनकी संख्या 38 देखने को ही मिलेगी। और वैसे भी आप इसको पता कर सकते हैं, क्योंकि पिछले साल जो चीन में यूनेस्को की 44वीं बैठक होने वाली थी वह बैठक नहीं हुई थी, तो इसीलिए पिछले साल कोई भी साइट यहाँ पर घोषित नहीं किया गया था। ऊर्जा दक्षता सेवा लिमिटेड की बात करते हैं तो रजत सूद इसके निदेशक हैं। भारतीय बैंकिंग संघ की बात करते हैं तो इसके बने हैं राजकिरण राय। कौन है? राजकिरण राय। फिर बात करते हैं राजस्व सचिव की, यानी कि हमारे यहाँ के जो रेवेन्यू सेक्रेटरी हैं, तो ध्यान रखिएगा राजस्व सचिव की बात करें या फिर हम लोग वित्त सचिव की बात करें, दोनों ही पद पर हैं अजय भूषण पांडे साहब। कौन है? भूषण पांडे साहब इस समय हमारे दोनों के ही सचिव हैं।
आगे बात करते हैं कैबिनेट सचिव की, तो ध्यान रखेंगे कैबिनेट सचिव जो कि सबसे बड़ा सचिव का पद होता है हमारे पूरे सेंट्रल गवर्नमेंट में, और इस पद पर है राजीव गौबा। कौन है? राजीव गौबा है। लोकपाल के सचिव की बात करते हैं तो ब्रिज कुमार अग्रवाल हमारे लोकपाल के सचिव हैं। तो इस प्रकार से जितने भी हमारे महत्वपूर्ण राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठन थे, हमारे यहाँ के जो भी संवैधानिक, सांविधिक या फिर कार्यकारी निकाय थे, उन सभी के प्रमुख के बारे में हमने डिस्कस किया है। बहुत सारी मैंने आपको एडिशनल डिटेल भी बताई है, तो वह जो सारी डिटेल है वह आपके एनटीपीसी में तो पूछी ही जा चुकी हैं। इसके अलावा आपको कोई भी एग्जाम देना है तो उनमें भी उन डिटेल से प्रश्न अक्सर ही पूछे जाते हैं। तो इसीलिए पूरा वीडियो जब भी आप देखें तो बहुत ही ध्यानपूर्वक देखा करें। इधर उधर ये नोटिफिकेशन, उनका मैसेज, इनका मैसेज, इन सब के ऊपर आपको ध्यान बिल्कुल नहीं देना है। जब भी आप एक बार वीडियो को क्लिक करें तो वीडियो की लेंथ चाहे 20 मिनट हो, 30 मिनट हो, उसको हमेशा पूरा देखने की कोशिश किया करें। तो यहाँ तक अगर किसी ने भी वीडियो को देखा है तो नीचे कमेंट में लिखिएगा yes I can do it, या फिर सिंपली आप एस भी लिख सकते हैं। तो इससे मुझे थोड़ा सा आइडिया हो जाता है कि कितने बच्चे ऐसे हैं जो कि वीडियो को पूरा देखते हैं। तो वीडियो को समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं आज के पहले शिफ्ट के एनालिसिस वाले वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।